अंतरराष्ट्रीय युवा विद्वान, जैन दर्शन में यूनिवर्सिटी टॉप व गोल्ड मेडलिस्ट, जैन सिद्धांत एवं न्याय विषयों को सरलता से समझाने वाले, यूएसए, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि अनेक देशों में जैन धर्म की महती प्रभावना करने वाले, पंडित टोडरमल पुरस्कार, युवा विद्वत रत्न आदि अनेक पुरस्कारों से सम्मानित मूर्धन्य विद्वान डॉक्टर संजीव कुमार गोधा जयपुर द्वारा जानिए धर्म का मर्म।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं पूज्य माता जी श्रीमती वर्जूबेन जी, श्री ब्रजलाल दलीचंद्र जी, श्रीमती मधु वज्रलाल जी, श्री रवि जी, श्रीमती रीटा जी, श्री मोनिल जी, श्रीमती भाविशा, श्री निशांत जी, श्रीमती भाविका जी एवं Kumari Samaya Jain, Vardhman electronics, Grant Road, Mumbai.
तज्जयति परम ज्योति समं समस्तैरनन्तपर्यायै दर्पणतल इव सकला प्रतिफलति पदार्थमालिका यत्र। परमागमस्य बीजं निषिद्धजात्यन्धसिन्दुर्विधानं सकलनयविलसितानां विरोधमथनं नमाम्यनेकान्तं विरोधमथनं नमाम्यनेकान्तम्। पुरुषार्थ सिद्धि उपाय नामक यह ग्रंथ है। अमृत चंद्राचार्य की अनुपम रचना हमारे जीवन को मर्यादित बना देने के लिए यहाँ भोगोपभोग परिमाण नामक शिक्षा व्रत की चर्चा चल रही है। सुंदर प्रकरण है, महत्वपूर्ण चर्चा है। प्रत्येक जीव के जीवन में संयम तो होना ही चाहिए। जिसके जीवन में संयम नहीं, उसका जीवन बिना ब्रेक की गाड़ी के समान कहा गया है। जिस तरह से जिस गाड़ी में संयम नहीं होता, ब्रेक नहीं होता, उस गाड़ी का एक्सीडेंट, दुर्घटना होती ही होती है। ठीक उसी प्रकार जिन व्यक्तियों के जीवन में संयम नहीं होता, उन व्यक्तियों का जीवन निश्चित तौर पर बर्बाद होता ही होता है, ख़त्म हो जाता है उनका जीवन। जीवन में संयम होना चाहिए। कितनी तरह से संयम लिया जा सकता है, कितने प्रकार से जीवन को जीवन को संयमित किया जा सकता है, उसके थोड़े बहुत क्राइटेरिया यहाँ बतला रहे हैं। मोटे मोटे तौर पर यदि हम ये कहें कि खान पीन में संयम हो और रहन सहन ओढ़ने पहनने में संयम हो, ये मोटे मोटे तौर पर दो भागों में बांट दिया। जो खान पीन का संयम है उसे भोग परिमाण कह करके पुकारा, और जो मौज मस्ती के साधन सुविधाओं में कंट्रोल है उसे उपभोग में संयम कह करके पुकारा। भोग और उपभोग दोनों ही प्रकार से जीवन में संयम होना चाहिए। भोग संबंधी संयम के संदर्भ में चर्चा करते हुए यहाँ अनंत कायिक जीवों की विराधना से बचने की प्रेरणा दी गई और ये कहा गया कि जिन वस्तुओं के सेवन करने से अनंत जीवों का घात होता हो, जिन वस्तुओं के खाने से अनंत एकेंद्रीय जीवों का, स्थावर जीवों का, वनस्पति कायिक जीवों का, साधारण वनस्पति कायिक जीवों का, सप्रतिष्ठित प्रत्येक वनस्पति जीवों का जिनके सेवन करने से घात होता हो, हिंसा होती हो, उन सब का तुरंत ही त्याग कर देना चाहिए। बहुत तरह की बातें इसके संदर्भ में कही गई और इस बात का अंदाज़ा लगाने के लिए, अनुमान लगाने के लिए इसके जो शास्त्रों में प्रमाण दिए गए कि असंख्यात लोक प्रमाण स्कंद हैं, एक एक स्कंद में असंख्यात लोक प्रमाण अंडर हैं, एक एक अंडर में असंख्यात लोक प्रमाण आवास है, एक एक आवास में असंख्यात लोक प्रमाण पुलवी है, एक एक पुलवी में असंख्यात लोक प्रमाण देह हैं, शरीर हैं असंख्यात लोक प्रमाण, और एक एक शरीर में अनंत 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 जीव हैं। और उस सारी जीव राशि को क्रॉस कर उन सब में से, कभी-कभी मैं ऐसा कहता हूँ, सिलेक्शन, सिलेक्शन देखो आप, कंपटीशन का ज़माना है ना, आज तो चारों तरफ कंपटीशन नज़र आता है, जहाँ देखो वहाँ कंपटीशन है, कंपटीशन है, कंपटीशन का ज़माना है। अरे सुनो, थोड़ा बहुत कंपटीशन जीत लिया हो, कुछ लोगों में से कुछ का चुनाव होना हो, सौ में से एक का होना हो, हज़ार में से एक का होना हो, पाँच हज़ार में से पाँच का होना हो, पाँच लाख में से एक व्यक्ति को चुना जाना हो, तो भी कंपटीशन बहुत आसान है। हमने जिस कंपटीशन को जीता है वहाँ उस निगोद दशा एकेंद्रीय पर्याय में अनंत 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 जीव थे, और उन अनंत अनंत जीवों में से एक को चांस मिलता है बाहर निकलने का, त्रस पर्याय में आने का। हम वहाँ से आगे बढ़ते बढ़ते मनुष्य पर्याय तक पहुँच गए। नर देह उत्तम देश पूरण, आयु शुभ आजीविका, दुर्वासना की मंदता, परिवार की अनुकूलता, सत सज्जनों की संगति, सत धर्म की आराधना है उत्तरोत्तर महादुर्लभ आत्मा की साधना, आत्मा की साधना। ये सारे लेवल हमने क्रॉस किए हैं, बहुत सारे लेवल हैं दुर्लभता की चर्चाओं में। पहले भी अनेक बार आप लोगों के बीच में ये सब चर्चाएं हम कर चुके हैं। देखिए, आज चर्चा को कुछ और बढ़ाते हैं हम संयम की तरफ। माने कल संयम अंगीकार करने की बात बतलाते हुए एक सौ तिरसठ श्लोक में यह बात कही थी, नवनीतम च, मक्खन का भी त्याग कर दीजिए। मूल श्लोक पढ़ लेते हैं, फिर पीछे भावार्थ से अपन बढ़ेंगे। नवनीतम च त्याज्यम योनिस्थानं प्रभूत जीवानां यद्वापि पिंड शुद्धौ विरुद्धमभिधीयते किंचित। मक्खन का भी त्याग कर दो। नवनीतम, अंतर्मुहूर्त मर्यादा क्या कही है, अंतर्मुहूर्त क्या कहें, ये तो कह रहे हैं निकालते ही उसे आंच पे चढ़ा लेना चाहिए, ऐसा यहाँ निर्देश कर रहे हैं। मक्खन बाईस प्रकार के अभक्ष्यों के नाम कहे हैं शास्त्रों में, उन बाईस अभक्ष्यों में एक अभक्ष्य का नाम मक्खन भी आया है। एक बार यहाँ प्रकरण पढ़ते हैं, फिर बाईस अभक्ष्यों की थोड़ी बहुत चर्चा कर लेंगे यदि आप लोग चाहेंगे तो। भावार्थ देखिए, सीधे भावार्थ पर आ जाइए, पेज नंबर एक सौ अस्सी है। आचार शास्त्रों में जो पदार्थ अभक्ष्य माने खाने योग्य नहीं है, अभक्ष्य माने भक्षण करने योग्य नहीं है, सेवन करने योग्य नहीं है, उन्हें निषिद्ध बताते हैं, उन सब का त्याग करना चाहिए। परहेज जिसे कहते हैं ना, परहेज, क्या परहेज क्या होता है? परहेज माने होता है सावधानी रखो। परहेज माने क्या होता है? नहीं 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 भैया, ये नहीं। डॉक्टर जब बीमारी होती है तो उसका इलाज करने के लिए पहले परहेज बतलाता है। यदि आप परहेज नहीं रखेंगे तो आप ये मान करके चलिए, आप कितनी भी औषधि का सेवन करें कुछ इलाज होने वाला नहीं है। तो यहाँ ये जो अभी चर्चा चल रही है, ये चर्चा परहेज की चल रही है। परहेज करो, परहेज।
कि साहब क्या बात कर रहे हो, देखो यदि परहेज नहीं होगा ना तो एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो जाएगी कि साहब हमारे समझ में नहीं आया आप कौन सी समस्या की बात कर रहे हो। हम आपको ये बतलाना चाह रहे हैं, शास्त्रकार यह बतलाना चाह रहे हैं, आचार्य देव यह बात कहना चाह रहे हैं कि सुनो, यदि परहेज नहीं होगा तो धर्म नहीं हो पाएगा। धर्म माने स्वास्थ्य लाभ, धर्म माने स्वस्थ अवस्था, धर्म माने निरोगी अवस्था, धर्म माने रोग मिट जाना, रोग मिटने लगना, उसका नाम है धर्म की शुरुआत, और रोग पूरी तरह से मिट जाना, इसका नाम है धर्म की पूर्णता। तो यदि धर्म करना चाहते हैं हम, माने निरोगी होना चाहते हैं, माने जन्म जरा मृत्यु रोग विनाशनाय जलम निर्वपामी थी स्वाहा, ये जो भावना हम रोजाना भा रहे हैं, जन्म जरा मृत्यु रोग विनाशनाय, जन्म जरा मरण ये रोग हैं, जन्म मरण का रोग लगा है, बुढ़ापे का रोग लगा है, दुखी हैं हम, चतुर्गति में परिभ्रमण करते हुए हम बीमार हैं। उस बीमारी का यदि सच में इलाज करना चाहते हैं तो धर्म प्रकट करना होगा। तो बोले साहब ठीक है हम धर्म करेंगे। तो बोले क्या करेंगे धर्म के लिए? बोले स्वाध्याय करेंगे। धर्म के लिए क्या करेंगे? बोले पूजन, भक्ति, आराधना, तत्व चिंतन, वस्तु स्वरूप का विचार, ये सब कुछ करेंगे पंडित जी हम, खूब आराधना करेंगे हम, फिर तो धर्म प्रकट हो जाएगा ना, फिर तो निरोगी अवस्था प्रकट हो जाएगी ना हमारी लाइफ में, फिर तो हम बीमार नहीं रहेंगे ना, फिर तो हमारे दुख तकलीफ दर्द मिट जाएंगे ना। बोले बिल्कुल मिट जाएंगे, हम दावे के साथ कह सकते हैं कि सुनो प्रभु, हम तो पिछले 20 साल से इन सब बातों का पालन कर रहे हैं, ठीक क्यों नहीं हुए? सब पालन कर रहे हैं हम, खूब कर रहे हैं उपवास, खूब कर रहे हैं स्वाध्याय, सब कुछ कर रहे हैं, माला का जाप भी कर रहे हैं, स्वाध्याय भी कर रहे हैं, पठन पाठन भी कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं कि सुनो तुमने ये सब करते हुए कुछ परहेज बतलाए थे, वो किए कि नहीं? इन सब वो तो नहीं किए, लेकिन आत्मा का चिंतन तो खूब कर रहे हैं हम, आत्मा आत्मा के बारे में चिंतन कर रहे हैं। सुनो, आत्मचिंतन के साथ साथ कुछ परहेज जरूरी है, उनके बिना ये आत्मचिंतन रूपी दवाई काम नहीं आती। सारे रोगों की एक दवाएं, सारी बीमारियों की एक दवाएं, चिंतन चेतन राम, सारी बीमारियों की एक दवा है चिंतन चेतन राम, लेकिन परहेज नहीं किया कभी। तो फिर, फिर डॉक्टर को दोष दे रहे हो, साहब आपने बतलाया साहब हुआ ही नहीं साहब, हम तो ठीक ही नहीं हुए साहब, डॉक्टर साहब आपने तो इतना बतलाया था, इतना समय हो गया ठीक ही नहीं हुए। तो सुनो, क्या अवॉइड करना, परहेज माने अवॉइड करना, उस चीज को उससे दूरी बना करके रखना। तो ये परहेज की चर्चा चल रही है इस पूरे प्रकरण के माध्यम से।
देखिए जरा क्या कह रहे हैं सौगानी जी साहब, अपन लोग तो सब इन चीज़ों का पालन करते हैं, लेकिन जितना पालन करते हैं उसे और अधिक मर्यादित करने की भावना भाते रहें। और कर लो सीमित, और कर लो मर्यादित, और कर लो मर्यादित। अरे इतना समेट लो अपने आप को कि अपने में चले जाओ, बस इतना समेटना है, इस लेवल तक समेटना है हमारे को। ये पूरी की पूरी प्रक्रिया जो समेटने की प्रक्रिया चल रही है, जो दूर होने की प्रक्रिया चल रही है, यह सब पर से हटकर और अपने में आने की प्रक्रिया चल रही है। दूरी बना ली, राग घट गया, मोह घट गया, आसक्ति घट गई पदार्थों के प्रति। ज्यों-ज्यों आसक्ति घटती चली गई, पर के साथ में आसक्ति घटी और निज के नजदीक आ गया, पर से हटा और निज के नजदीक आ गया। ऐसा है, अपने नजदीक आने के लिए पर से हटना पड़ेगा और भगवान बनने का मार्ग, मोक्ष मार्ग, सुखी होने का मार्ग अपने नजदीक आने का मार्ग है। निज घर के नजदीक आओ। वही सुमत प्रकाश जी भाई साहब की पंक्तियां, दो घड़ी निज नाथ के नजदीक में आओ, अपनी प्रभुता देख लो बाहर ना भरमाओ। दो घड़ी के लिए, 48 मिनट के लिए, सच में जो व्यक्ति ईमानदारी से दो घड़ी के लिए अपने स्वभाव के नजदीक आ जाते हैं, जिनागम ये कहता है, अंतर्मुहूर्त में उन्हें केवल ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है। तो ये जितनी परहेज, किस किस से परहेज करा रहे हैं, सबसे कराएंगे, सारी दुनिया से, देह तक से परहेज की बात करेंगे, लेकिन अभी दूसरे देहधारियों को तुम उनके प्रति करुणा करो, डरो थोड़ा सा और अपने में आने का प्रयत्न करो। देखिए इस संदर्भ में क्या किया, आचार शास्त्रों में अभक्ष्य का निषेध किया, उन सबका त्याग करना चाहिए। चमड़े में रखा हुआ, चमड़े से स्पर्शित किया हुआ जल, तेल, घी आदि सब अशुद्ध है, उन्हें ग्रहण नहीं करना चाहिए, क्योंकि चमड़ा माने, चमड़ा माने क्या, जिसमें निरंतर प्रति समय त्रस जीव उत्पन्न होते रहे, उसका नाम है चमड़ा, लेदर। लेदर की चीज हर समय। ओहो हो हो भैया, पीछे अपन ने मांस त्याग की चर्चा की थी, पीछे अपन ने नॉनवेज त्याग की चर्चा की थी, उस समय हमने मांस की बातें कही थी। यहाँ ये चमड़े से स्पर्शित वस्तु की बात कह रहे हैं। लेदर के बने हुए बेल्ट, लेदर, लेदर के जूते हैं, लेदर, लेदर के पर्स, ये, ये जितनी चीजें हैं, चमड़े, चमड़े की चीजें। अरे बेल्ट आपने बांध रखा है, समझ लो, आपको पता नहीं है, उस बंधे हुए बेल्ट में प्रति समय असंख्यात त्रस जीव, दो इंद्री तीन इंद्री जीव उत्पन्न हो रहे, प्रति समय उत्पन्न हो रहे, आंखों से दिखाई नहीं देंगे।
ऐसा श्लोक पढ़ा था पीछे अपन ने अमृत चंद्राचार्य देव का, जिसमें उन्होंने ये बात कही थी, ये मांस पड़ा हुआ हो, रखा हुआ हो, पक रहा हो, कच्चा हो, सूखा हो, किसी भी अवस्था में हो, प्रति समय इसमें असंख्यात त्रस जीवों की उत्पत्ति होती रहती है। अब उस चमड़े की बेल्ट को आपने हाथ लगाया और भोजन किया, अरे मांस भक्षण का पाप लग रहा है। चमड़े की जैकेट वगैरह ये ऐसी चीजें पहनने लायक तो है ही नहीं, पहनने की तो बात ही नहीं, ऐसी चीजें टच करने लायक नहीं है, ऐसी चीजें छूने लायक नहीं है। आजकल तो लोग शमशान से आकर के भी नहीं नहाते हैं, क्या जमाना आ गया है, लेकिन मुर्दे को छूने के बाद तो नहाते हैं, डेड बॉडी को छूने के बाद में तो नहाते हैं। ये जो लेदर की बेल्ट है ना, ये डेड बॉडी है, ये किसी पशु की डेड बॉडी है, किसी गाय की, किसी भैंस की, किसी बैल की, किसी का चमड़ा है, ये उसकी डेड बॉडी है। इसे टच करने के बाद में नहाए नहीं। अरे टच क्यों किया आपने, ये बतलाइए, ये टच करने लायक नहीं है। असंख्यात त्रस जीव उसमें उत्पन्न होते हैं, इसलिए उनसे स्पर्शित घी, तेल, पानी आदि पदार्थों का सेवन करना नहीं चाहिए, ये महाभक्ष्य है। आगे बढ़िए। एक मुहूर्त अर्थात 48 मिनट से अधिक समय का रखा हुआ कच्चा दूध, एक दिन उपरांत का दही, बाजार का आटा, कल सब चर्चा कर चुके हैं, थोड़ी बहुत चर्चाएं अपन इनके बारे में। अनजाना फल, बैंगन, सड़ा हुआ अनाज, बहुबीज वाली वस्तु नहीं खानी चाहिए। जिन वस्तुओं के सेवन में है, ये सब दोष लग रहे हों, सड़ गया हो, बैंगन हो, अनजान फल हो, बाजार का हो, ये सारी चीजें। मर्यादा उपरांत के समय का आटा नहीं खाना चाहिए। ऐसा आटा जिस आटे में मर्यादा क्रॉस हो गई हो। कितनी मर्यादा है आटे की, कल बतलाया था मैंने। कुछ मर्यादा की वस्तुओं के संदर्भ में यहाँ मेरे सामने एक पेज रखा हुआ है, उसमें कुछ वस्तुओं की 10-12 चीज़ों की मर्यादा के संदर्भ में कहा है। यद्यपि इन सब मर्यादाओं का दृढ़ता से पालन, निरतिचार पालन पंचम गुणस्थान के बिना नहीं होता। पंचम गुणस्थानवर्ती व्यक्ति ही इनका दृढ़ता से पालन कर सकता है, लेकिन पंचम गुणस्थान नहीं है हमारा तो फिर क्या करें पंडित जी, ये बतलाइए। फिर तो हम तो कुछ भी खा पी सकते हैं ना, हमारा पंचम गुणस्थान तो है नहीं, हमारा पांचवा गुणस्थान तो है नहीं, तो हम तो कुछ भी खाएं, कुछ भी पिएं, कुछ भी चलेगा हमारे साथ में। तो भैया कौन सी गलतफहमी में जी रहे हो आप? पंचम गुणस्थानवर्ती निरतिचार पालन करता है, निर्दोष रीति से पालन करता है, लेकिन पंचम गुणस्थान से नीचे वाला व्यक्ति, चतुर्थ गुणस्थान वाला व्यक्ति सदोष पालन करता है, अतिचार सहित पालन करता है, और पहले गुणस्थान वाला व्यक्ति एज ए प्रैक्टिस पालन करता है। क्या कि नहीं हम तो नहीं करें, अरे एज ए प्रैक्टिस पंचम गुणस्थानवर्ती होना है कि नहीं होना है? भूमिका जब आएगी तब उसमें और परिपक्वता आएगी। बोलो, छोटे छोटे से बच्चों को दर्शन कराते हैं, छोटे छोटे से बच्चों को स्वाध्याय में लेकर के आते हैं, छोटे छोटे से बच्चों को लेकर के बैठते हैं, प्रवचन सभाओं में लेकर के बैठते हैं, छोटे छोटे से बच्चों को छोटी छोटी सी चीज़ें याद कराते हैं कि क्यों भाई साहब क्या बात कर रहे हो। सोचना जरा, भावना भाएं, अभी भावना भाते रहें, भावनात्मक लेवल पर इन बातों को स्वीकार करते रहें। हम यहाँ अमृत चंद्राचार्य के निर्देशन में चल रहे हैं, ठीक है ना। मैं प्रतिमाधारी नहीं हूं। सामने से मेरे लिए पूछा कि पंडित जी आप प्रतिमा, अभी हम प्रतिमाधारी नहीं हैं, ठीक है ना। हम व्रती नहीं हैं, हम अविरती हैं, बिना व्रत वाले हैं, लेकिन व्रत की भावना तो भाते हैं। जितना संभव हो सके उतना पालन करने के लिए तो प्रयास करते हैं, जितना संभव हो सके उतना कोशिश तो की जा सकती है, जितना निर्दोष जीवन जी सके उतना जीने के लिए प्रयत्नशील तो हैं। स्वच्छंद वृत्ति तो नहीं है, अनाचार तो नहीं है, ठीक है ना। माने जो भी जितना हो सके उतना पालन करने का प्रयत्न कीजिए। देखिए यहाँ आटे की मर्यादा के संदर्भ में कही बात जो लिखी है वो तो अभी हमने पढ़ी दिया। आटे की मर्यादा तीन दिन, पाँच दिन और सात दिन की होती है। तीन दिन की मर्यादा होती है बरसात के दिनों में, पाँच दिन की मर्यादा होती है गर्मी के दिनों में, और सात दिन की मर्यादा होती है सर्दी के दिनों में। तीन दिन, पाँच दिन और सात दिन, ये आटे की मर्यादा यथासंभव, ठीक है ना। देखिए पर्सनल क्वेश्चन पूछ लिया, कोई बात नहीं, पूछे तो पूछ ले, मैं मुझे कोई फर्क भी नहीं पड़ता है, है ना। जो जैसा है स्पष्ट रीति से बात कहने की बात है, लेकिन फिर भी किसी की पर्सनल लाइफ से कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं होता है। आप सम्यक दृष्टि हैं या नहीं है, ऐसा भी प्रश्न पूछ लेते हैं। आप सम्यक दृष्टि हैं क्या, आप, आप कौन से गुणस्थान वाले हैं? तो हम क्या बतलाएं, हम तो आराधक हैं, आप क्यों जानना चाहते हैं हमारे बारे में? मेरी बात नहीं कर रहा हूं मैं, लोग ऐसे प्रश्न पूछते हैं विद्वानों से, लोग सभाओं में ऐसे प्रश्न पूछते हैं, जगह जगह इस प्रकार की चर्चाएं करते हैं, ठीक है ना। तो विचारना भाई, अपने को अपनी भूमिका के बारे में सोचना है। हमारे यहाँ शास्त्रों में तीन प्रकार के वेश पूज्य कहे हैं। मोक्ष मार्ग प्रकाशक के प्रकरण में चली है चर्चा, टोडरमल जी ने कही है और कुंद कुंदाचार्य का हवाला देकर के बात कही है, है ना। तो उसमें पता है क्या बात कही, उसमें ये बात कही हमारे यहाँ ये जो पंडित है ना, ये पूज्य नहीं है।
ठीक है ना। ये कुर्ते पजामे वाला है ना, ये पूज्य नहीं है। लेकिन कुर्ते पजामे वाला यदि पंचम गुणस्थानवर्ती है और दसवीं मतलब ग्यारहवीं प्रतिमाधारी पूज्य होता है, कुल मिलाकर के कुर्ते पजामे वाला पूज्य नहीं होता, ऐसा समझ लो आप। सम्यक दृष्टि भी पूजन करने योग्य नहीं होता, सम्यक दृष्टि का भी कोई वेश नहीं होता, सम्यक दृष्टि का भी कोई आचरण नहीं होता, सम्यक दृष्टि अर्घ चढ़ाने योग्य रंच मात्र भी नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ असंयमी ना वंद्य है। असंयमी जीव की वंदना नहीं होती, असंयमी कभी पूज्य नहीं होता। हाँ, सम्माननीय हो सकते हैं, रेस्पेक्ट कर सकते हैं हम, हमसे बड़े हैं, हमसे ज्ञान में श्रेष्ठ हैं, हैं हमारे गुरु हैं, हम इनका रेस्पेक्ट करते हैं, ये सब बातें हो सकती है। लेकिन कोई व्यक्ति उनको अर्घ चढ़ाने लगे, भैया सुनो, नहीं चलेगा। कि साहब छेड़ाला के अंदर दौलत राम जी ने लिखा है, पे सुरनाथ जजे हैं, ऐसा लिखा है, तो बहुमान के अर्थ में लिखा है, पूजन के अर्थ में नहीं है। हमारे यहाँ या तो मुनिराज का द्रव्यलिंग पूज्य है, ठीक है, द्रव्यलिंग पूज्य है मुनिराज का, या फिर चलो आर्यिकाएं, या फिर ग्यारहवीं प्रतिमाधारी श्रावक, एलक शुल्लक का वेश। ये जो वेश हैं, ये वेश पूज्य हैं यदि निर्दोष दिखाई दे रहे हैं तो, क्योंकि वंदन करना, नमोस्तु कहना, वंदामी कहना, इच्छामी कहना, ये चरणानुयोग का विषय है। मुनिराजों के लिए नमोस्तु शब्द का प्रयोग किया जाता है, आर्यिकाओं के लिए वंदामी शब्द का प्रयोग किया जाता है, एलक शुल्लक के लिए इच्छामी शब्द का प्रयोग किया जाता है। पंचम गुणस्थानवर्ती ग्यारहवीं प्रतिमाधारी एलक शुल्लक हो, उनको कहेंगे इच्छामी, माताजी हो वंदामी, मुनिराज हो नमोस्तु। अब ये जो शब्दों का प्रयोग किया है हाथ जोड़ करके, ये क्या है भाई साहब? बोले ये चरणानुयोग है। क्या चरणानुयोग है? ये जो आचरण शास्त्र है ना, चरणानुयोग का कथन है। तो चरणानुयोग की प्रवृत्ति है, तो चरणानुयोग तो आचरण देखता है। तो आचरण क्या देखा? आचरण देखा कि भाई नग्न दिगंबर दिखाई दे रहे हैं, मूल गुणों का पालन कर रहे हैं, निर्दोष रीति से इनका पालन दिखाई दे रहा है, तो बिल्कुल नमोस्तु करने योग्य है। द्रव्यलिंगी भी नमोस्तु करने योग्य है। बोलो आप, क्या कह रहा हूं मैं? मैं पेज खोल करके आपको बतला सकता हूं, प्रकरण आएगा थोड़े समय बाद में, सुबह बतलाऊंगा। दो सौ तिरासी नंबर पेज खोल करके देखिए, द्रव्यलिंगी पूज्य है, उसी के आसपास का पहले प्रकरण है, वो खोल करके देखिए। वहां टोडरमल जी कह रहे हैं समवशरण में मुनिराजों की संख्या कही। जितेंद्र जी भाई साहब, समवशरण में जो मुनिराजों की संख्या कही है, वहां सभी भावलिंगी नहीं थे, उनमें द्रव्यलिंगी भी थे। समवशरण में जो मुनिराज हैं जिनकी संख्या कही, वो सब कैसे हैं? बोले उनमें द्रव्यलिंगी भी है। समवशरण के अंदर द्रव्यलिंगी मुनिराज, बिल्कुल द्रव्यलिंगी मुनिराज होंगे, वंदन करने योग्य, क्योंकि चरणानुयोग का प्रसंग है। लेकिन जिनका चरणानु, चरणानुयोग से व्यवहार और चरणानुयोग बराबर नहीं है, ग्यारहवीं प्रतिमाधारी श्रावक प्रतिमा ले रखी है ग्यारहवीं और आलू खाता हुआ पकड़ा जाए तो बोलो उसको कहेंगे कि नहीं कहेंगे हम इच्छामी? नहीं कहेंगे, सीधी सी बात है। अयोग्य हो गया ना वो। उसने अपनी प्रतिमा के योग्य, प्रतिमाधारीपन के योग्य आचरण नहीं किया तो अयोग्य घोषित हो गए। सीधी सी बात है, इसमें क्या है? आर्यिकाओं का जो लेवल है उस लेवल के अनुसार आचरण नहीं किया तो अयोग्य हो गए। मुनिराजों का जितना बड़ा लेवल है उस लेवल के अनुकूल यदि आचरण नहीं हुआ तो अयोग्य हो गए। अरे भाई, कोई आईएएस व्यक्ति है, वो आईएएस व्यक्ति यदि अपने आईएएस लेवल के योग्य आचरण न करके हीन आचरण करे तो पद से उतार दिया जाता है। सीधी सी बात है, इसमें क्या है, वो अपनी गरिमा को खो बैठता है। ऐसा ही है यहाँ जिनागम में भी इसी प्रकार की बात है। देखिए कितनी बातें कह रहे हैं। बूरे की मर्यादा कितनी है? गर्मियों में पंद्रह दिन की और सर्दियों में एक महीने की मर्यादा है बूरे की। दूध की मर्यादा कितनी है? दो घड़ी की मर्यादा है। अड़तालीस मिनट की दूध की मर्यादा है, चाहे गर्मियों का दिन हो चाहे सर्दियों का दिन हो, उसके बाद में उसमें जीवों की उत्पत्ति हो ही जाती है। अंतर्मुहूर्त बाद में अड़तालीस मिनट बाद में सम्मूर्छन जीव उत्पन्न हो जाएंगे। गाय के दूध में गाय जैसे, भैंस के दूध में भैंस जैसे, भेड़ के दूध में भेड़ जैसे, अनेक प्रकार का सैनी पंचेंद्रिय सम्मूर्छन जीव, और उनकी हिंसा का दोष और पाप हमारे माथे चढ़ेगा। देखिए फिर उसके बाद में कच्चे दूध की बात है ये, और यदि दूध को उबाल लिया जाए तो चौबीस घंटे की मर्यादा हो जाती है, आठ पहर की। और यदि स्वाद बिगड़ जावे तो तत्काल अभक्ष्य हो गया है। क्या दूध का यदि स्वाद बिगड़ गया तो तत्काल अभक्ष्य हो गया। दही यदि गर्म दूध से जमाया गया है तो चौबीस घंटे की दही की मर्यादा है, ठीक है। और अमित गति श्रावकाचार में वहां प्रकरण इस तरह का भी आया है जिसमें सोलह पहर की मर्यादा माने अड़तालीस घंटे की मर्यादा दही की कही गई है। मुझे लगता है जिस समय उसमें जावन लगाया गया उस समय से शायद उसको अड़तालीस घंटे गिन लिए गए, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन चौबीस घंटे ही अपने को मान करके चलना चाहिए। छाछ बिलोते समय, छाछ है ना, छाछ बिलोते समय यदि उसमें पानी डाल देवें तब तो चार प्रहर की मर्यादा हो जाती है। छाछ बनाते समय, बिलोते समय ही, तब तो उसकी चार पहर माने बारह घंटे की मर्यादा हो गई। और छाछ बाद में डालें यदि पानी तो सिर्फ दो घड़ी की मर्यादा है, क्योंकि पानी की मर्यादा दो घड़ी की है।
पानी की मर्यादा दो घड़ी की है ना, इसलिए वो दो घड़ी रह जाएगा, अड़तालीस मिनट की मर्यादा हो जाएगी उसकी। घी, तेल और गुड़, अभी कोई सज्जन गुड़ के बारे में पूछ रहे थे, घी की मर्यादा कब तक की है, तेल की मर्यादा कब तक की है, गुड़ की मर्यादा कब तक की है? बोले जब तक इनका स्वाद न बिगड़े, महीने, दो महीने, छः महीने, साल भर तक भी, तो इनकी मर्यादा है, मतलब ये काम में लिया जा सकता है। आटे की बतलाई दी है। पिसे हुए मसालों की मर्यादा, जो भी मसाले पिसे हुए हैं उनकी भी वही आटे जैसी ही मर्यादा है, तीन दिन, पाँच दिन और सात दिन की मर्यादा है। नमक की मर्यादा अंतर्मुहूर्त की है, अड़तालीस मिनट की है। क्या नमक की अड़तालीस मिनट की मर्यादा है। और लेकिन नमक में यदि मसाला मिला दिया जाए, नमक में किसी तरह का कोई मसाला दूसरा मिल गया है, तो फिर उसकी मर्यादा छः घंटे की हो गई है, क्योंकि नमक को जल, जल से बनता है ना नमक। अब जल की मर्यादा अड़तालीस मिनट की है और जल में यदि कोई दूसरी चीज़ मिला दी जाती है तो जल की मर्यादा छः घंटे बढ़ जाती है। पानी छान करके रखा, अभी पानी छानने की चर्चा करने वाले हैं यहाँ, जो भावार्थ अपन पढ़ रहे हैं उसमें। अभी पानी छान करके रखा, अड़तालीस मिनट की उसकी मर्यादा है। अड़तालीस मिनट बाद में वो दोबारा छानने योग्य हो गया, माने वो बिना छना हो गया वो पानी अड़तालीस मिनट के बाद। अब कह रहे हैं कि यदि अड़तालीस मिनट के पहले पहले उस छने हुए जल में लवंग डाल ली, सौंफ डाल ली, जिससे उसका स्वाद बदल गया, तो फिर छः घंटे की मर्यादा हो गई। पानी की मर्यादा छः घंटे की। तो नमक था, नमक की मर्यादा दो घड़ी की है, अड़तालीस मिनट की। अब नमक की जो दो, दो घड़ी की मर्यादा है अड़तालीस मिनट की, अब उसमें दूसरा मसाला मिला दिया तो वो जल की मर्यादा जैसे बढ़ जाती है उस तरह से इसकी मर्यादा भी बढ़ जाती है। ठीक है ना। ये, ये जो लिस्ट है इसकी फ़ोटो मैं टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर डाल दूंगा, जो मेरे सामने यहाँ रखी हुई है। देखिए, खिचड़ी, कड़ी, रायता, सब्जी, इन सब की मर्यादा छः घंटे की है। अधिक जल वाले पदार्थ, पानी वाले पदार्थ थे, रोटी, पूड़ी, हलवा, वड़ा, इन सब की मर्यादा बारह घंटे की है। बारह घंटे की मर्यादा है इनकी। और मौन लगे हुए यदि कोई पकवान बने हुए हों जिनमें मौन लगा हुआ है, मौन लगा देते हैं ना, उनकी चौबीस घंटे की मर्यादा है। और बिना पानी के यदि पकवान हो, ऐसे कोई पकवान बनाए जाएं, लड्डू पेड़ा आदि इस तरह के कोई जिसमें जल प्रयोग नहीं लिया गया हो, तो ऐसे पकवानों की मर्यादा फिर तीन दिन वही बरसात के दिनों में, पाँच दिन गर्मी में और सात दिन सर्दी के समय में हो जाती है। मीठा पदार्थ मिला दिया जाए, मिला यदि दही है, दही में मीठा मिला दिया तो दो घड़ी की मर्यादा हो गई उसकी, बस अड़तालीस मिनट की। माने दही में यदि मीठा मिल गया है, है कोई चीज़ दही में मिल गई है, तो फिर अड़तालीस मिनट की उसकी मर्यादा हो जाती है। और गुड़ यदि मिला दिया जाए दही छाछ वगैरह के साथ में, तो फिर तो वो सर्वथा अभक्ष्य हो जाता है।
ये कुछ अभक्ष्य पदार्थों के संदर्भ में मैंने आपको बतलाया है, इनकी लिस्ट उसके ऊपर डाल देंगे। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ, सच में मेरे कुछ अति उत्साही श्रोता ऐसे हैं मेरे सामने जो मेरी बात को सुनते ही तत्काल त्याग करने की सोचते हैं। भैया ऐसा नहीं है, निभती जान निभाइए, जानकारी रखें और जितना संभव हो उतना करें, कहीं ऐसा न हो जाए इसके चक्कर में विवाद खड़े हो जाएं। घर में शांति भी होनी चाहिए, घर में झगड़े भी नहीं होने चाहिए। इस बात का भी बराबर विचार विवेक हमारे उपयोग में होना चाहिए। चलिए कहाँ तक आ गए अपन? मर्यादा के उपरांत का आटा नहीं खाना चाहिए, आगे वाला पैराग्राफ यहीं 180 नंबर पेज पर। मर्यादा उपरांत के समय का आटा नहीं खाना चाहिए। अचार, मुरब्बा, भुना हुआ अन्न, दही बड़ा। दही बड़ा क्या होता है? दही बड़ा दाल के बनते हैं बड़े और दही के साथ में खाए जाते हैं। हमारे अनिल जी जैन साहब हैं, रिटायर्ड आईपीएस, वो बोले मेरे से एक दिन शादी में मिल गए, बोले संजीव जी, बोले एक जिस दिन आपने द्विदल की चर्चा की थी और दही बड़े की बात कही थी उस दिन का दिन है, आज तक कभी दही बड़े को खाया नहीं मैंने। उस समय तो वे ड्यूटी पर रहते थे तब भी, माने निभाते हैं सब लोग। बहुत सारे ऑफिसर हैं, ऑफिसर ग्रेड के लोग हैं जो सुन रहे हैं अभी वर्तमान में भी, तो वो सब बिल्कुल जित ये तो छोड़ देने योग्य हैं, क्योंकि इसमें त्रस जीव की उत्पत्ति है भाई सब द्विदल में। तो ये तो मांस भक्षण के दोष की स्थिति आ जाती है इस द्विदल में, तो त्रस जीव पैदा हो जाते हैं, लटे कुलबुलाती हुई नजर आएगी। लार यदि आपने थूक दी है तो थोड़ी देर बाद में, थोड़ी देर बाद में आपको लटें ऐसी चलती हुई, तड़पती हुई, तड़पड़ाती हुई नजर आएगी। आप जिंदगी भर आप, आप दृश्य जिंदगी भर निकल नहीं सकता है आपके आंखों के सामने से, ऐसे, ऐसा दृश्य हो जाएगा। सच्ची घटना मैं सुनाता हूं ना पंडित कैलाश चंद जी बनारस वालों की, सुनी है आप लोगों ने, इसलिए वापस नहीं छोड़ेंगे हम। देखो क्या कहा, दही बड़ा और अत्यंत तुच्छ फल इत्यादि जो भी वस्तुएं शास्त्र में निषिद्ध हैं उनका त्याग करना चाहिए। अत्यंत तुच्छ फल होते हैं, बहुत छोटे छोटे से होते हैं, बहुत छोटे छोटे से, जैसे समझ लो डांसरे, पता नहीं पहले ऐसा सुनते थे, कोई जानते हैं आप लोग क्या, बहुत बारीक बारीक होते हैं वो। ये झाड़ी बेर, बेर जो आते हैं ना, ये रेड कलर के झाड़ियों पर जो बेर लगते हैं, बोर कहते हैं, बेर कहते हैं उन्हें, जो भी झाड़ी के बेर कटेली झाड़ियों के अंदर लगते हैं, बहुत छोटे छोटे से रेड कलर के होते हैं, अभक्ष्य है वो, उनमें लटें हो सकती है अंदर, क्योंकि आप उसे तोड़ करके छील करके खा नहीं सकते आप उसको, इतना छोटा है वो बोर।
इसलिए लटे ही होती है। बहुत बार, बहुत बार देखा है हमने बचपन में, जब से जब उसको त्याग किया था उस समय हमने कई बार खोल करके देखा और कई बार उसके अंदर लटे निकली। आप उस इतने से कुछ तोड़ ही नहीं सकते, तोड़ करके कैसे खाएंगे, उसके अंदर भी गुठली होती है इतने से के अंदर ही। क्या देखिए, अब नीचे पानी छानने के संदर्भ में बात कर रहे हैं, उससे पहले पांच सात मिनट के लिए आप बाईस अभक्ष्यों की चर्चा सुन लीजिए। क्या बाईस अभक्ष्य कौन कौन से हैं? बाईस अभक्ष्य छंद यदि किसी को याद हो तो लिखना यहां सामने, मैं बोल रहा हूं सुन करके लिखना। ओला घोल बड़ा निशि भोजन, बहुबीजा बैंगन संधान। क्या कहा? ओला घोल बड़ा निशि भोजन, बहुबीजा बैंगन संधान। बड़ पीपल उमर कठूमर, पाकर फल या होए अजान। कंदमूल मिट्टी विष आमिष, मध्य माखन अरु मदिरा पान। फलति तुच्छ तुषार चलित रस, जिनमत ये बाईस बखान। ये बाईस अभक्ष्य बखान। नहीं हो पाएगा इतना फास्ट, कोई बात नहीं, तो आप उसको सुपीछे से सुन करके नोट कर लेना, छंद नोट कर लेना, छंद याद कर लेना। बाईस अभक्ष्यों के संबंध में मैं एक एक चीज बतलाता हूं। बाईस के नाम। ओला, ओला, ओला जानते हैं क्या होता है? राजा के राज में नहीं, माली के बाग में नहीं, खाओ तो स्वाद नहीं, फोड़ो तो गुटली नहीं। बताओ उसका नाम क्या है? क्या? ओला, आसमान से गिरने वाले बर्फ के आइस के पीस छोटे छोटे से, वे ओला है। राजा के राज में नहीं, माली के बाग में नहीं, खाओ तो स्वाद नहीं, फोड़ो तो गुटली नहीं। नाम क्या उसका? ओला।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं पूज्य माताजी श्रीमती वर्जूबेन जी, श्री ब्रजलाल दलीचंद्र जी, श्रीमती मधु वज्रलाल जी, श्री रवि जी, श्रीमती रीटा जी, श्री मोनिल जी, श्रीमती भाविशा, श्री निशांत जी, श्रीमती भाविका जी एवं Kumari Samaya Jain, Vardhman electronics, Grant Road, Mumbai.